सो, नमस्ते दोस्तों, आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। trend एनालिसिस करना कौन नहीं जानता, और आज इस सेशन के अंदर मैं trend एनालिसिस का एक आपको इतना बहुत ही सिंपल सॉल्यूशन में बताने वाला हूं, that is also based on price action analysis. And बड़े आसानी से किसी भी चार्ट को आप ओपन करेंगे तो विद इन फाइव सेकेंड्स अपने घड़ी में देख सकते हैं। फाइव सेकेंड्स के अंदर आप किसी भी स्टॉक के trend को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो चलिए आज इस सेशन को मैं शुरू करता हूं। Let me share you my computer screen. तो यहाँ पे nifty का जो हमारा वार्निंग एरिया नंबर वन है, आप जैसे देख सकते हो इस twelve thousand seven hundred and seventy, और इस लेवल के ऊपर जब तक nifty रहता है तब तक nifty का जो मोमेंटम trend रहेगा वो पॉजिटिव ही यहाँ पे गिना जाएगा। लेकिन अगर आज के कैंडल को एंड अगर कल के कैंडल को अगर आप छोड़ दें तो nifty पिछले कई दिनों से ये कंसोलिडेशन के अंदर यहाँ पे ये ट्रेड कर रहा है। तो यहाँ पे ये आइडेंटिफाई कैसे करें? नंबर वन, अगर आपका मार्केट एग्जिस्टिंग trend के अंदर है तो वो trend से कितना दूर है, पहला, कितना ओवर स्ट्रेच हो रहा है दूसरा, एंड तीसरा आप कंसोलिडेशन के फेस के अंदर की भी trend को अगर आप जानना चाहते हो तो ये तरीका आप अपना सकते हो। बहुत ही सिंपल तरीका है, मैं यहाँ पे कोई रॉकेट साइंस आपके साथ बात नहीं कर रहा हूँ। अब आपको अपने चार्ट को सिंपली कन्वर्ट कर देना है ऑन अ लाइन चार्ट। अब देखो यहाँ पे कंसोलिडेशन फेस, इस एरिया को अगर मैं जूम करूँ, नाउ दिस एरिया जिसको मैं यहाँ पे मैं हाईलाइट कर रहा हूँ, तो आप यहाँ पे देखो बहुत सारे ट्रेडर्स को यहाँ पे trend आइडेंटिफाई करने में दिक्कत होती है, लेकिन यहाँ पे जब मैं इसको लाइन चार्ट कर दिया तो यहाँ पे बहुत ही क्लियर कट यहाँ पे विजिबल पिक्चर दिख रहा है कि जो एक फॉर्मेशन है that is clearly higher close formation. अब बिकॉज ये लाइन चार्ट है, लाइन चार्ट में ना हाई होता है ना लो होता है ना ही यहाँ पे ओपन होता है, यहाँ पे सिर्फ एक चीज होती है दैट इज क्लोज। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि हर बार हायर क्लोजिंग यहाँ पे आपको मिला है। Now how you can identify a trend, आपको ऑलवेज ये आइडेंटिफाई करना है। जैसे मैं यहाँ पे मेरा ये करंट क्लोजिंग है, ओके, मुझे ये देखना है कि मेरा करंट क्लोजिंग प्रीवियस जो पीक क्लोजिंग था उसके ऊपर है या नीचे है। फॉर एग्जांपल अगर ये मेरा एक प्रीवियस क्लोजिंग है तो मुझे देखना है कि मेरा जो करंट क्लोजिंग है वो मेरे प्रीवियस क्लोजिंग के किस जगह पे यहाँ पे बिलीव, यहाँ पे अभी है। ओके, जैसे फॉर एग्जांपल अगर यहाँ पे है देन ऑब्वियसली आप इसको सपोर्ट मान के इसके नीचे यहाँ पे सेलिंग की पोजीशन बना सकते हो एंड ये आपका एक लेटेस्ट पीक यहाँ पे था। बहुत बार ये होता है कि प्राइस जो है वो कुछ इस तरीके से ट्रेड करता है। इन दैट केस आपको पता चल जाएगा कि यहाँ पे जो आपके लिए एक बैरियर यहाँ पे एक है जिस बैरियर के अंदर आप ट्रेड नहीं कर सकते। जैसे यहाँ पे प्राइस जो है ऑलवेज यहाँ पे कैंडलस्टिक के अंदर आपको प्राइस डेफिनेटली कंसोलिडेशन के अंदर दिखेगा। ये आपका कैंडलस्टिक चार्ट है, आप देख सकते हो कि इस एरिया के अंदर डेफिनेटली एक बहुत ज़बरदस्त कंसोलिडेशन था। इवन यहाँ पे भी कुछ एक कंसोलिडेशन है क्योंकि बड़ी जो कैंडल है उसके अंदर है। लेकिन जब मैं इसको लाइन चार्ट में कन्वर्ट कर रहा हूँ तो यहाँ पे कोई भी कंफ्यूजन नहीं है, कोई भी क्वेरी नहीं है। जो मेरा एक रिसेंट हाई था, क्लोजिंग का high, highest close I would say, तो ये मेरा ऊपर की तरफ ये शिफ्ट होता जा रहा है which we call as a north direction. And जो नीचे के जो लोअर क्लोजिंग जो थे वो भी धीरे धीरे ऊपर के डायरेक्शन में शिफ्ट होते जा रहे हैं। Now this kind of pattern is basically called a higher closing pattern. Okay, जब आपको एक हायर क्लोजिंग पैटर्न यहाँ पे मिल रहा है देन यहाँ पे आपको निगेटिव मोमेंटम के बारे में तब तक नहीं सोचना है जब तक आपके कोई की एरिया ट्रिगर्स ना हो जाए। जबकि इस केस के अंदर जो मेरा की एरिया है वो यहाँ पे ये जो ब्लू, दो ब्लू लाइन आप देख रहे हैं ये मेरा की एरिया है और ये दो की एरिया मैंने आइडेंटिफाई किए हैं बेस्ड ऑन मेरे दो कॉन्सेप्ट हैं, ये मेरे प्रोप्राइटरी कॉन्सेप्ट हैं। First one is called root analysis and दूसरा जो कॉन्सेप्ट है दैट इज कॉल्ड अप्रोपा। ये दो कॉन्सेप्ट के बेस के ऊपर मैंने यहाँ पे इसको आइडेंटिफाई किया है। अब आपको ये जानना भी ज़रूरी है कि प्रीवियस trend से आप कितना यहाँ पे ओवर स्ट्रेच हो चु-, हो चुके हो, ये भी जानने के लिए आप लाइन चार्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे आप देख सकते हो कि जो मेरा प्रीवियस, अब यहाँ से आप देखो एक फ्लॉलेस अप मूव था, ओके। अब यहाँ पे इसी एरिया को अगर हम देखें तो यहाँ पे अगर मान लीजिए मैं किसी इसी जगह पे हूँ, इस जगह पे हूँ या इस जगह पे हूँ, तो मैं देखूंगा कि यहाँ पे इस, इस पीक के बाद यहाँ पे कहीं पे कोई भी एक सपोर्ट नहीं लिया है। There is no support. If you can see this, price जो है ये क्लियर कट ऊपर जा रहा है ना। सपोर्ट लेना किसे कहते हैं? प्राइस ऊपर जाने के बाद जब नीचे रुकेगा और किसी भी एक रैंडम प्राइस से वापस वो अपनी एक प्राइमरी trend की जर्नी शुरू करता है तो उसे कहते हैं सपोर्ट लेना। इसी चार्ट को अगर आप उल्टा कर दीजिए तो इसको कहते हैं रेजिस्टेंस लेना। ओके, तो यहाँ पे आपके जो स्टॉक है, आपका ये, अ, जो स्टॉक आप यहाँ पे देख रहे हो nifty, इसने यहाँ से एक जंप दिया डेफिनेटली, बट यहाँ पे कोई भी एक सपोर्ट क्रिएट नहीं किया। Now this is called a wild trend. इसको एक वाइल्ड trend का नाम दिया गया है और वाइल्ड trend के अंदर एक ट्रेडर हमेशा यहाँ पे किल होते हैं, they are called retailers. Retailers कभी भी यहाँ पे रह नहीं पाते। पता है क्यों रिटेलर्स रह नहीं पाते? क्योंकि अगर यहाँ पे एक तो रिटेलर्स यहाँ पे कभी बाय नहीं करते, दैट इज फॉर श्योर। अब रिटेलर्स यहाँ पे जैसे अगर गलती से भी किसी ने बाय कर दिया, they will hardly wait for some more bucks and immediately they will try to book the profit. वो क्विक एंट्री और क्विक एग्जिट करेंगे और फिर यहाँ से क्या करेंगे, उल्टी गंगा सेलिंग की, शॉर्ट सेलिंग की यहाँ पे उल्टी गंगा शुरू कर देंगे। एंड यहाँ पे ये इस तरीके के जो price action जो होता है ना, you can this kind of price action, it is basically trapping for all those traders who are doing the short selling. क्यों? क्योंकि देखो आपके जेब में से पैसा निकालना है। अब ये भी बड़ी कॉमन चीज़ है कि आप अपने पैसे जो है बड़ी आसानी से नहीं निकालोगे अपने जेब में से। आप क्यों stock market के अंदर लॉस करोगे? तो आपके जेब में से ज़्यादा पैसे निकालने हैं तो ये क्या करेंगे, यहाँ पे कुछ ये पॉज देंगे, यानी आपको थोड़ा सा एक लगेगा कि हाँ चलो मार्केट का एक अप trend अब रुक गया, अब यहाँ से नीचे आएगा, और उस, उसी चक्कर में आप थोड़ा सा वेट करते हो एंड फिर कोई भी एक डाउन मोमेंटम आता है, जैसे यहाँ पे traders feel so much excited, तो एक्चुअल में जो आप अपना स्टॉप लॉस रखने वाले थे यहाँ पे, एंड यहाँ पे इतने सारे दिन के अंदर क्या है, आपके डिसीजन को मैनिपुलेट किया गया, and because your now decision is manipulated, अब आप देख सकते हो कि अब जो राइज आना है ना, ये वाइल्ड मूव नहीं आ रहा है, अब ट्रेडर को पता ही नहीं चल रहा कि कहाँ पे एग्जिट करे। तो this kind of market is actually trapping the retailer trader. And दुख की बात है कि हर रोज रिटेलर यहाँ पे ट्रैप हो रहा है और ट्रैप होता चलेगा, एंड जब तक यहाँ पे कोई एक ट्रिगर पॉइंट नहीं आता।
ट्रिगर पॉइंट क्या, एक तो होता है S P R, S P R का फुल फॉर्म होता है starting point of rally, and दूसरा होता है that is called ending point of rally. Now एक, एक अगर आप कॉन्सेप्ट को देखो, अ, मेरा जो कॉन्सेप्ट है which is called a root analysis, ये एक प्रोप्राइटरी, अ, कॉन्सेप्ट है। इस कॉन्सेप्ट के अंदर मैं इस बात का जिक्र करता हूं कि आपको कैसे पता चले कि ये जो मेरा प्राइस है इसने टॉप फॉर्म कर दिया, इसने बॉटम फॉर्म कर दिया। तो ये बड़े आसानी से, मतलब it is not rocket science, आप बड़े आसानी से आप इसको आइडेंटिफाई कर सकते हो और आप इसको ट्रेड करके एनालिसिस भी आप इसका कर सकते हो। अब इसी फॉर्मूले के आधार पर मैंने कुछ nifty के ट्रेड्स लिए थे, मैंने कुछ बैंक nifty के ट्रेड लिए थे, तो वो आपके कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर आपको दिख रहे होंगे। So all this are the trades which I have taken in Nifty and bank Nifty and you can see the profit. This profit are really amazing and this profit are really marvellous. तो अगर आप इस तरीके के प्रॉफिट मेरे साथ अर्न करना चाहते हो and if really want to become a professional trader, all you can do is आपकी स्क्रीन के ऊपर जो ये व्हाट्सएप के ऊपर मैसेज करने को कहा गया है, just do that message and you can learn the root analysis and PROPA professional price action analysis with me. ऐसे और भी सारे वीडियोस आपको मेरे चैनल के ऊपर मिलते रहेंगे। इस video को लाइक कर दीजिए अगर आपको ये कॉन्सेप्ट और ये मेरा एनालिसिस पसंद आया तो, दैट इज वन। एंड दूसरा, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड और कौन से टॉपिक के अंदर आप चाहते हो कि मैं video बनाऊँ, ये आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में लिख के बता सकते हैं। तो अभी के लिए coming back to the quick bites, quick bites यानी कल के लिए हर रोज़ मेरा क्विक, क्विक बाइट आता है शाम को 9 बजे के आसपास, जहाँ पे मैं बताता हूँ कि nifty के अंदर आपको क्या करना चाहिए। तो यहाँ पे हमने क्लियरली देखा कि भाई trend जो है nifty का बुलिश है, तो कल यहाँ पे एक बुलिश मोमेंटम जो है उसको ही ध्यान में रख के चलना है और nifty के अंदर बेरिश मोमेंटम के कोई कंफर्मेशंस नहीं है। अगर कोई कंफर्मेशन होंगे तो वो आपको मेरे Telegram और ट्विटर के अंदर मिल, मिल जाएंगे। तो आप मुझे ट्विटर एंड Telegram दोनों जगह पे फॉलो कीजिए, क्योंकि एक ही इन्फॉर्मेशन दोनों जगह पे नहीं आती, दोनों प्लेटफॉर्म के ऊपर यूनिक इन्फॉर्मेशन शेयर की जाती है। With this all I can say guys, thank you so much. Take care of your hard earned money. Jai Hind.